नमस्कार, kumar Astro Science में आपका स्वागत है मेरे एक नए वीडियो के साथ। Aaj ke Is Video में हम बात करेंगे मकर लगन के लिए, capricorn एसेंडेंट के लिए 16 नवंबर से 15 दिसंबर 2022 तक के monthlypredictions के विषय में। ये जो monthlypredictions है यह लगन के आधार पर आधारित है, तो आप इसे अपनी लगन राशि के अनुसार ही देखें। तो आइए देखते हैं इस समय अंतराल के अंतर पर प्लेनेट आपको क्या रिजल्ट प्रदान करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे सूर्य ग्रह के बारे में। सूर्य ग्रह 16 नवंबर से 15 दिसंबर 2022 तक वृश्चिक राशि में गोचर कर रहे हैं। सूर्य आपके इलेवेंथ हाउस में गोचर कर रहे हैं और सूर्य आपके लिए आपके एट्थ हाउस के लॉर्ड होकर के आपके इलेवेंथ हाउस में गोचर कर रहे हैं। इसके साथ साथ सूर्य के साथ में शुक्र बुध भी हैं और सूर्य के ऊपर मंगल की एस्पेक्ट भी है और इसके साथ साथ देवगुरु बृहस्पति की एस्पेक्ट भी है। देखिए, इस समय अंतराल के अंतर पर आप किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के माध्यम से अपने धन को संचय करने का प्रयास करेंगे। हो सकता है कोई आरडी, एफडी, इंश्योरेंस पॉलिसी आप अपने नाम से खुलवाएं, जिसके माध्यम से आप अपने धन को संचय करने का प्रयास करेंगे। इसके साथ साथ इस समय में आपको आपके कुटुंब के सदस्यों से रिलेटेड कुछ धन या चल अचल संपत्ति की प्राप्ति होती हुई यहाँ पर दिखाई देती है। इसके साथ साथ अगर आप मैरिड हैं तो इस समय में देखेंगे कि आपको आपके स्पाउस के परिवार वालों से कुछ धन, नेम फेम या कोई प्रॉपर्टी मिलने की संभावना यहाँ पर दिखाई देती है। समय आपके लिए उत्तम रहेगा। इसके बाद बात करेंगे मंगल ग्रह के बारे में। मंगल ग्रह 13 नवंबर 2022 से 11 मार्च 2023 तक वृषभ राशि में गोचर कर रहे हैं। मंगल ग्रह आपके फिफ्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं और मंगल ग्रह यहाँ पर रेट्रोगेट हैं। मंगल ग्रह 30 अक्टूबर 2022 से 12 जनवरी 2023 तक रेट्रोगेट रहेंगे और मंगल ग्रह आपके लिए आपके फोर्थ और आपके इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड होकर के आपके फिफ्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं। इस समय अंतराल के अंतर पर आप अपनी एजुकेशन के साथ साथ कुछ बॉडी बिल्डिंग इत्यादि करना, कुछ गेम, कुछ स्पोर्ट्स इत्यादि खेल करके आनंद प्राप्त करेंगे। इसके साथ साथ आप अपने धन के अंदर भी एजुकेशन के साथ साथ धन संचय की एक भावना आपके अंदर जागृत होगी कि धन को संचय करना चाहिए, प्रॉपर्टी को संचय करना चाहिए। इन सब चीज़ों का ज्ञान आपको प्राप्त होगा और आप इन सब चीज़ों में सफलता भी प्राप्त करेंगे। इसके साथ साथ अगर आपका क्रिएशन आदि से रिलेटेड कोई कार्य है तो इस समय अंतराल के अंतर पर आप अपने क्रिएशन आदि के कार्यों से कुछ धन लाभ, कुछ नेम फेम प्राप्त करके लाभ प्राप्त कर पाएंगे। आपको मित्रों का, आपके अच्छे मित्रों का सुख इस समय में प्राप्त होता दिखाई देता है। इसके बाद बात करेंगे मंगल ग्रह की दृष्टि के बारे में। मंगल ग्रह की फोर्थ एस्पेक्ट 1 2 3 4, मंगल ग्रह की फोर्थ एस्पेक्ट जब आपके एट्थ हाउस पर पड़ती है तो ये आपको आपकी हेल्थ के लिए थोड़ा सा केयरफुल रहने के लिए बोलती है। वैसे तो हेल्थ आपकी उत्तम ही रहेगी, परंतु फिर भी थोड़ा सा हेल्थ के लिए केयरफुल रहा जाए। हेल्थ में वैसे सुधार के लक्षण इस समय में दिखाई देंगे। अगर कोई डिजीज़ है तो हेल्थ में सुधार के लक्षण दिखाई देंगे, परंतु फिर भी मेडिकल मेडिसिन को किसी प्रकार से नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, उन्हें समय समय पर लेते रहना चाहिए। इसके साथ साथ इस समय में आप देखेंगे कि आपके कुटुंब के सदस्य या अगर मैरिड है तो आपके स्पाउस के परिवार वाले इस समय में काफ़ी एनर्जेटिक रहेंगे। उनसे वार्तालाप करते समय थोड़ा सा केयरफुल होकर के बात करेंगे तो लाभ प्राप्त होगा, अदरवाइज उनके क्रोध का या उनके कोप का भाजन आपको बनना पड़ सकता है। इसके बाद जब मंगल ग्रह की सातवीं दृष्टि आपके इलेवेंथ हाउस पर पड़ती है तो ये बताती है कि इस समय में आप अपने मित्रों के साथ अच्छी आनंददायी पार्टी इत्यादि करके लाभ प्राप्त कर पाएंगे। इसके साथ साथ इस समय में आपको किसी न किसी प्रकार से सरकार के द्वारा या किसी फीमेल के द्वारा आपको कुछ ना कुछ धन लाभ होता यहाँ पर दिखाई देता है। कुछ प्रॉपर्टी इत्यादि अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो प्रॉपर्टी को आप 12 जनवरी 2023 के बाद आप परचेज करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। कोई लैंड हो या कोई बिल्ट हाउस हो, इन सब चीज़ों का लाभ आप प्राप्त कर सकते हैं। उत्तम समय रहेगा। इसके साथ साथ जब मंगल ग्रह की आठवीं दृष्टि आपके ट्वेल्थ हाउस में पड़ती है तो ये बताती है कि कुछ ना कुछ धन आपका आपके एजुकेशन के लिए, आपके घर के लिए या मित्रों के ऊपर इस समय में खर्ची होता दिखाई देता है। धन खर्ची करने के बाद भी आपको आनंद की प्राप्ति हो, ऐसा यहाँ पर प्रतीत होता है। इसके बाद बात करेंगे बुध ग्रह के बारे में। बुध ग्रह 13 नवंबर से 2 दिसंबर 2022 तक वृश्चिक राशि में गोचर कर रहे हैं। ये आपके इलेवेंथ हाउस में गोचर कर रहे हैं और बुध ग्रह आपके लिए आपके सिक्स और आपके नाइन्थ हाउस के लॉर्ड होकर के आपके इलेवेंथ हाउस में गोचर कर रहे हैं। देखिए, इस समय में अगर आप कोई लोन या ऋण लेना चाहते हैं तो हो सकता है प्रॉपर्टी के लिए लें या अपने बिजनेस के लिए अगर कोई ऋण लेना चाहते हैं या जॉब के लिए कोई ऋण लेना चाहते हैं तो आपको आसानी से मिल जाएगा, उसमें भी आपको लाभ की प्राप्ति होगी। इसके साथ साथ इस समय में आप ट्रैवल करके भी, अगर अगर आप कोई ट्रैवल करेंगे तो ट्रैवल के माध्यम से भी आपको धन लाभ होना, नेम फेम आपका बनना, कुछ नई चीज़ों का ज्ञान आपको प्राप्त हो जाए, ऐसी संभावना यहाँ पर बुध ग्रह प्रतीत करते हैं। इसके साथ साथ जैसे ही बुध ग्रह आपके ट्वेल्थ हाउस में चले जाएंगे, बुध ग्रह 3 दिसंबर से 26 दिसंबर 2022 तक ये आपके ट्वेल्थ हाउस में आ जाएंगे। तो इस समय में आपका कुछ धन किसी न किसी प्रकार से किसी गैजेट के ऊपर, गैजेट परचेज करने में या गैजेट के रखरखाव के ऊपर आप इस समय में कुछ धन खर्च करेंगे, आपका धन खर्चा होता दिखाई देगा। इसके साथ साथ ये जो समय रहेगा ये समय अधिक दूरी पर रहने वाले लोगों के साथ आपके रिलेशन इंप्रूव करेगा और इस समय में आपको कमीशन बेसिस जैसे कार्यों के अंदर इंटरेस्ट आएगा। उन सब चीज़ों को करने से आप लाभ प्राप्त कर पाएंगे। इसके बाद बात करेंगे देवगुरु बृहस्पति के बारे में। देवगुरु बृहस्पति 13 अप्रैल 2022 से 21 अप्रैल 2023 तक मीन राशि में गोचर कर रहे हैं। ये आपके थर्ड हाउस में गोचर कर रहे हैं और देवगुरु बृहस्पति यहाँ पर अपनी स्वराशि में है और ये शुरू में स्टार्टिंग में तो रेट्रोगेट रहेंगे, उसके बाद ये डायरेक्ट हो जाएंगे। 23 नवंबर 2022 से ये डायरेक्ट हो जाएंगे और देवगुरु बृहस्पति आपके लिए आपके थर्ड और आपके ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड होकर के आपके थर्ड हाउस में गोचर कर रहे हैं। ये जो समय रहेगा यह समय आपको धार्मिक यात्रा कराने वाला रहेगा। यात्राओं के ऊपर आपका कुछ धन यहाँ पर खर्च हो सकता है। इसके साथ साथ इस समय में किसी टेलीफोनिकली माध्यम से या मेल इत्यादि के माध्यम से या IT sector के माध्यम से आपको कुछ गुड न्यूज़ प्राप्त हो सकती है। आपको इस समय में आपके सिबलिंग्स का अच्छा भरपूर सपोर्ट प्राप्त होगा, उनसे एडवाइस लेकर के कुछ कार्य करेंगे तो आपको अवश्य सफलता प्राप्त होगी। इसके साथ साथ इस समय में अगर आप अपने पड़ोसियों से कोई एडवाइस लेंगे तो उनसे उनके द्वारा दी हुई एडवाइस भी आपके लिए काफ़ी लाभदायी रहने वाली है। इन सब चीज़ों का लाभ आप प्राप्त करेंगे। इसके साथ साथ ये समय आपके धन को किसी न किसी प्रकार से यात्राओं के ऊपर खर्च कराएगा। तो धन के ऊपर खर्च तो होगा, परंतु आनंद की एक अनुभूति ये समय आपको साथ साथ प्रदान करता रहेगा। इसके बाद बात करेंगे देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि के विषय में। देवगुरु बृहस्पति की जो पांचवी दृष्टि है, एक दो तीन चार पाँच आपके सेवेंथ हाउस में पड़ती है, तो इस समय में आप अपने पार्टनर के साथ एक यात्रा करके आनंद का अनुभव प्राप्त करेंगे। इसके साथ साथ इस समय में आपका पार्टनर काफ़ी रिलीजियस रहेगा। पार्टनर के माध्यम से आप अगर कोई धन लाभ प्राप्त करना चाहते हैं, कोई एडवाइस लेना चाहते हैं, उसे लेकर के लाभ प्राप्त कर सकते हैं। पार्टनर के कहने का मतलब मेरा यहाँ पर यह होता है कि अगर आप वैवाहिक जीवन में हैं, मैरिड हैं, तो आपका वैवाहिक जीवन का पार्टनर, और अगर आप बिजनेस करते हैं तो बिजनेस पार्टनर से भी आप इस समय में लाभ प्राप्त कर पाएंगे। इस समय में पब्लिकली आपका नेम फेम, धार्मिक कार्यों को करने से पब्लिकली आपका नेम फेम बढ़ता हुआ दिखाई देगा। दान पुण्य इत्यादि अगर आप करेंगे तो आपको पब्लिक में अधिक नेम फेम और ग्रोथ मिलने की संभावना दिखाई देती है। बिजनेस में आपकी तरक्की होती दिखती है। इसके साथ साथ देवगुरु बृहस्पति की जब नाइन्थ एस्पेक्ट आपके सेवेंथ हाउस पर, सेवेंथ एस्पेक्ट आपके नाइन्थ हाउस पर पड़ती है, तो ये जो समय रहेगा, ये समय आपको एक रिलीजियस लॉन्ग डिस्टेंस के ट्रैवल कराने वाला रहेगा। ट्रैवल करके आपको लाभ प्राप्त होगा। इसके साथ साथ धर्म कर्म करना, कुछ धार्मिक अनुष्ठान करना, इन सब चीज़ों का लाभ आप प्राप्त कर पाएंगे। समय आपके लिए उत्तम बनेगा। इसके साथ साथ जब देवगुरु बृहस्पति की नाइन्थ एस्पेक्ट आपके इलेवेंथ हाउस पर पड़ती है, तो ये किसी न किसी प्रकार आपके धन को संचय करना की एक आदत डालेंगे। आपको धन किसी न किसी प्रकार से आप संचय करने की कला सीखें या धन को संचय करना शुरू करें, कुछ R D F D insurance policy खोलें, या आपके धन के अंदर ये बढ़ोतरी कराएगा। आप कोई प्रॉपर्टी भी परचेस कर सकते हैं, चल अचल संपत्ति, दोनों प्रकार की संपत्तियों में आपका धन निवेश हो, धन के अंदर बढ़ोतरी हो, अच्छे मित्रों का सुख आपको प्राप्त हो, इन सब चीज़ों का लाभ ये आपको प्रदान करेंगे। मित्रों के साथ साथ ये आपका नेम फेम भी बढ़ाने का कार्य यहाँ पर कर सकते हैं। इसके बाद बात करेंगे शुक्र ग्रह के बारे में। शुक्र ग्रह 11 नवंबर से 4 दिसंबर 2022 तक वृश्चिक राशि में गोचर कर रहे हैं। शुक्र आपके इलेवेंथ हाउस में गोचर कर रहे हैं और शुक्र आपके लिए आपके फिफ्थ और आपके टेंथ हाउस के लॉर्ड होकर के आपके इलेवेंथ हाउस में गोचर कर रहे हैं। देखिए, ये जो समय रहेगा, इस समय आपके एजुकेशन से, आपके कार्य व्यवसाय से आपको लाभ दिलाने वाला रहेगा। अगर पिछले समय में आप का व्यापार व्यवसाय अच्छा नहीं चल रहा था, आपकी जॉब अच्छी नहीं चल रही थी, तो इस समय अंतराल के अंतर पर आप अपने जॉब, अपने ऑक्यूपेशन से, अपने बिजनेस से अच्छा धन लाभ, नेम फेम प्राप्त कर पाएंगे। ये समय आपके बिजनेस के अंदर एक्सपेंशन कराने वाला मैं बोलूँगा। इस समय में आप अपने बिजनेस का एक्सपेंशन कर सकते हैं। परंतु यहाँ पर एक चीज़ मैं आपसे बताना चाहूँगा, क्योंकि केतु ग्रह भी यहाँ पर है, तो जो भी आप एक्सपेंशन करेंगे उससे आपको ये थोड़ा दूर भी करेगा। परंतु दूर करने का मतलब ये नहीं है कि उसे छोड़ दें। ऐसा हो सकता है कि आप एक ऑफिस से एक हेड ऑफिस बनाएं, एक ब्रांच ऑफिस खोलें, तो आपको दोनों का ध्यान रखना होगा। ऐसा ना हो कि आप ब्रांच ऑफिस में ही चले जाएं या एक हेड ऑफिस पर ही बैठ करके कार्य करें, तो इस तरीके की चीज़ों से नुकसान हो सकता है। परंतु ये जो समय स्थिति बनी है, ये किसी न किसी प्रकार से आपके कार्य व्यवसाय में एक्सपेंशन, आपके प्रोडक्ट सर्विस में कुछ इंप्लीमेंट, कुछ उससे बेनिफिट हो, कुछ धन लाभ आप प्राप्त करें, इन सब चीज़ों का लाभ ही आपको प्रदान करेगा। इसके साथ साथ इस समय में आप किसी फीमेल की एडवाइस से भी अपने कार्य व्यवसाय में लाभ प्राप्त कर सकते हैं। अपनी एजुकेशन के अंदर कुछ अच्छा लाभ प्राप्त कर सकते हैं। उनकी एडवाइस लेकर के चलेंगे तो लाभ प्राप्त होगा। इसके बाद में जब 5 दिसंबर से 28 दिसंबर 2022 तक शुक्र ग्रह धनु राशि में आ जाएंगे, शुक्र ग्रह का धनु राशि में आना ये समय आपको कई प्रकार के सुख प्रदान करेगा। अगर आप मैरिड हैं तो इस समय में अच्छे वैवाहिक जीवन का सुख ही आपको प्रदान करेगा। अगर वैवाहिक जीवन में पिछले समय में किसी प्रकार की कोई दिक्कत थी तो वो यहाँ पर शॉर्ट आउट हो जाएगी और आप अच्छे वैवाहिक जीवन का सुख प्राप्त कर पाएंगे। इसके साथ साथ ये समय जो रहेगा, यह समय आपको आपके पार्टनर के साथ एक अच्छी टूर ट्रैवल देने के लिए रहेगा। हो सकता है आप किसी हिल स्टेशन इत्यादि पे जाएं या किसी धार्मिक प्लेस पर जाएं, जहाँ पर जाने से आप भी और आपका स्पाउस भी दोनों, आपका पार्टनर भी आनंदित हों और अच्छे समय को व्यतीत कर पाएँ। एक यादगार भरे पल आप यहाँ पर संजो पाएंगे, ऐसा यहाँ पर पता चलता है। इसके साथ साथ आपका कुछ धन किसी न किसी प्रकार से फैशनेबल चीज़ों के ऊपर, इसके साथ साथ लग्जरी चीज़ों के ऊपर, कुछ व्हीकल इत्यादि के ऊपर खर्च होता हुआ दिखाई देता है। उन सब चीज़ों का लाभ आप प्राप्त करेंगे। और अगर आप कोई हायर एजुकेशन अब्रोड से ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से लेना चाहते हैं तो इस समय का प्रयोग करके आप ले सकते हैं। थोड़ा धन तो खर्च होगा, परंतु एक एजुकेशन आप प्राप्त कर लेंगे जो आपके जीवन भर काम आएगी। तो ये था शुक्र ग्रह के बारे में। अब बात करेंगे शनि ग्रह के बारे में। शनि ग्रह 12 जुलाई 2022 से 16 जनवरी 2023 तक मकर राशि में गोचर कर रहे हैं। शनि आपके फर्स्ट हाउस में गोचर कर रहे हैं और शनि आपके रूलिंग प्लेनेट भी हैं जो कि अपनी स्वयं राशि में है और शनि आपके लिए फर्स्ट और सेकंड हाउस के लॉर्ड होकर के आपके फर्स्ट हाउस से गोचर करते हैं। देखिए, शनि का यहाँ पर गोचर करना ये आपको जिसे कहते हैं कि सॉलिड सॉलिड ज्ञान या सॉलिड चीज़ें प्रदान करता है जो कभी फिर छूटते नहीं है। अगर मान लीजिए आप स्टूडेंट हैं, कोई एजुकेशन प्राप्त करते हैं तो वो एजुकेशन आप इतनी सॉलिड ज्ञान प्राप्त कर लेंगे जो आपका भूलना मुश्किल हो जाएगा, आप उसे भूल नहीं पाएंगे। इसके साथ साथ ये जो समय रहेगा, ये समय किसी न किसी प्रकार से आपके शत्रुओं को आपसे दूर हटाएगा। आपके कोई एनिमीज़ हैं जो आपको परेशान कर रहे थे उनसे आपको रिलीफ प्रदान करेगा। परंतु यहाँ पर शनि जब आए हैं तो ये किसी न किसी प्रकार से आपको एक आलस्य की प्रवृत्ति देंगे। आलस में रहना, साफ सफाई ना रखना, घर के अंदर सामान इधर उधर होना, इन सब चीज़ों का ये यहाँ पर इंडिकेशन देते हैं। तो इस समय में विशेष तौर से सबसे पहले तो आप साफ सफाई का ध्यान रखें, इसके साथ साथ आलस्य से बचने का प्रयास करें और उपाय क्या करें कि शनिदेव की पूजा करें। ये समय आपके जीवन का गोल्डन समय मैं कहूँगा, क्योंकि शनि जब अपनी स्वयं राशि में आए हैं और ये लगन में हैं और अपनी राशि में जब शनि है तो ये आपको कुछ ना कुछ अच्छा रिजल्ट प्रदान करेंगे, कुछ अच्छी चीज़ें। जैसे अगर आप कोई घर लेना चाहते हैं तो अच्छा बड़ा घर शनि ग्रह आपको यहाँ प्रदान कर सकते हैं। कोई व्हीकल आप परचेज करना चाहते हैं तो व्हीकल भी आपको ये प्रदान कर सकते हैं। आपके सपनों की जो चीज़ें हैं, जिन चीज़ों को आप लेना चाहते हैं, भौतिक चीज़ें जो भी हैं, वो सब शनि ग्रह आपको प्रदान कर सकते हैं। देखिए, भौतिक के साथ साथ आध्यात्मिक चीज़ें भी शनि ग्रह प्रदान कर देते हैं, परंतु अगर ये प्रसन्न हो जाए तो ये आपको खुश होकर के आध्यात्मिक चीज़ों के लिए ज्ञान भी प्रदान कर सकते हैं। तो ये था शनि ग्रह के बारे में। इसके बाद शनि ग्रह की दृष्टि के बारे में बात करेंगे। शनि ग्रह की तीसरी दृष्टि जब आपके थर्ड हाउस पर पड़ती है तो ये बताती है कि जो आप ट्रैवल करेंगे तो उन ट्रैवल में कुछ ना कुछ व्यवधान हो सकता है। अगर आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से कोई कार्य करते हैं तो उसके अंदर छोटे छोटे ऑब्स्टेकल आएंगे जिन्हें आप जंप करके निकल जाएंगे, कोई दिक्कत ज़्यादा बड़ी मैं नहीं समझता हूँ। इसके साथ साथ जब शनि ग्रह की सातवीं दृष्टि आपके सेवेंथ हाउस में पड़ती है तो ये किसी न किसी प्रकार से आपके स्पाउस का जो मूड है वो किसी न किसी प्रकार से आपसे मैच नहीं करेगा, जिसकी वजह से आपको ट्रैवल करना तो यहाँ पर अच्छा बनेगा, परंतु जब शनि की दृष्टि जाती है तो वो ऑब्स्टेकल दिखाता है। हो सकता है आप ट्रैवल के लिए जाएँ, लेट हो जाएं, आप डिले उठें, आलस्य की, आपकी आलस्य की कमी की वजह से आपके स्पाउस का मूड या आपके पार्टनर का मूड ख़राब हो सकता है, तो उन सब चीज़ों से बचना चाहिए। इसके साथ साथ शनि ग्रह की दसवीं दृष्टि जब आपके टेंथ हाउस में पड़ती है जहाँ पर केतु भी विराजमान है, तो देखिए शनि की दृष्टि यहाँ पर आना, केतु भी है तो ये बताता है कि आप एक्सपेंशन तो करेंगे परंतु किसी भी प्रकार से कार्य को डिले ना करें। आज का काम कल पर ना छोड़ें। अगर आज का कार्य आप कल पर छोड़ेंगे तो आप अपने कार्य में पिछड़ते जाएंगे। आने वाले समय में उसका रिजल्ट क्या पता चले, क्या मिलेगा, पता चलेगा कि आपने अपने कार्य व्यवसाय को बहुत परेशानी में ला करके खड़ा कर दिया। तो उन सब चीज़ों से बचें और अपने कार्य व्यवसाय, अपनी जॉब, अपने ऑक्यूपेशन पर पूरा फोकस करके चलेंगे तो लाभ प्राप्त होगा। इसके बाद बात करेंगे राहु ग्रह के बारे में। राहु ग्रह 12 अप्रैल 2022 से 30 अक्टूबर 2023 तक मेष राशि में गोचर कर रहे हैं। राहु आपके फोर्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं इस समय अंतराल के अंतर पर, और मंगल आपके फिफ्थ हाउस में। इस समय अंतराल के अंतर पर आप देखेंगे आपके दिल के अंदर एक घबराहट जैसी स्थिति होना, एक भ्रम जैसी स्थिति होना, एक इल्यूजन इस समय में राहु ने क्रिएट किया है, जिसकी वजह से आपके घर के अंदर का माहौल भी मैं कह सकता हूँ कि ज़्यादा साफ सफाई भरा या ज़्यादा प्लानिंग भरा, जैसे कहते हैं एक सिस्टमेटिक चीज़ें होती हैं, वो नहीं होंगी। चीज़ें कोई कहीं पड़ी है, कोई कहीं पड़ी है, ऐसा हो सकता है। विशेष तौर से इस समय में अगर आप कोई घर परचेज़ करते हैं तो उसकी Vastu करा करके या किसी अच्छे एस्ट्रोलॉजर से अपनी बर्थ चार्ट को रीडिंग करा करके ही आप घर परचेज़ करें। अदरवाइज इस समय में हो सकता है जो आप घर परचेज़ कर रहे हैं या जो भी आप प्रॉपर्टी परचेज़ कर रहे हैं उसके अंदर कुछ Vastu दोष या कोई निगेटिविटी हो सकती है। उन सब चीज़ों से बचने का प्रयास करें। इसके साथ साथ अपने घर के अंदर कुछ ना कुछ दीपक प्रज्वलित करें, धूप बत्ती इत्यादि जलाएं, भगवान के पवित्र नामों का भजन कीर्तन इत्यादि आप चलाएं। ऐसा करने से राहु की जो निगेटिविटी है ये आपके घर, आपके दिल, आपके दिमाग, इन सब चीज़ों से बाहर रहेगी और आप अपने सभी कार्यों को आसानी से कर पाएंगे। आपके पास किसी प्रकार का कोई डर या भ्रम नहीं रहेगा। जब जब भ्रम और डर रहता है तो व्यक्ति कार्य को नहीं कर पाता है। इसके साथ साथ इस समय में आपके माता पिता की हेल्थ किसी प्रकार से ख़राब रह सकती है, तो उनकी हेल्थ के लिए आप थोड़ा सा केयरफुल रहें। अगर उन्हें कोई डिजीज़ है तो समय समय पर उन्हें डॉक्टर से कंसल्ट कराते रहें ताकि उनकी हेल्थ बेहतर बनी रहे। और धर्म कर्म आप घर के अंदर अवश्य करें ताकि घर का माहौल काफ़ी धार्मिकमय हो जाए, जिससे कि राहु अपनी निगेटिविटी ना दिखा पाए। इसके साथ साथ आप शिव मंदिर में अगर आप जाते हैं, डेली शिव मंदिर में शिवलिंग के ऊपर जल अर्पण करते हैं तो भी आपके लिए काफ़ी लाभदायी रहेगा। उपाय भी साथ साथ हो गया। इसके साथ केतु ग्रह के बारे में बात करेंगे। केतु ग्रह 12 अप्रैल 2022 से 30 अक्टूबर 2023 तक तुला राशि में गोचर कर रहे हैं। केतु का तुला राशि में आना, ये जो केतु तुला राशि में आए हैं केतु यहाँ पर जब आपके कार्यक्षेत्र में आए हैं तो ये आपको, जैसा कि मैंने पहले बताया कि आपको एक से दो की ब्रांच में डिवाइड करेंगे। एक से दो ऑफिस, तीन ऑफिस, चार ऑफिस ये आपके बनवाएंगे। तरक्की तो आपको देंगे, हार्डवर्क भी देंगे, आपको आलस्य नहीं करना है बिल्कुल भी। इसके साथ साथ ये जो समय रहेगा, ये समय आपको जितने भी आपके ऑफिस ही हैं या जो भी आपके कार्य हैं, उन सभी कार्यों के ऊपर बराबर फोकस करके चलने के लिए कहूँगा। अगर आप किसी भी एक ऑफिस, मान लीजिए आपके दो ऑफिस हो गए, एक से दो हुए, तो उन दोनों ऑफिस पर ध्यान नहीं दे रहे हैं तो दिक्कत आपके लिए आ सकती है। तो दोनों चीज़ पर ध्यान रखिए। इस समय में प्रोडक्ट सर्विस अगर आप कोई ऐड करते हैं, कोई नया बॉन्ड करते हैं, किसी नई कंपनी, किसी नए प्रोडक्ट सर्विस को आप ऐड करते हैं, तो उसके लिए काफ़ी डॉक्यूमेंटेशन को अच्छी प्रकार से पढ़ करके समझ करके करें तो जाके लाभ प्राप्त होगा। तो ये तो सूर्य से लेकर के राहु केतु पर्यंत ट्रांजिट में प्लेनेट के मूवमेंट के ऊपर वर्णन। अब बात करेंगे मून के ट्रांजिट के विषय में। सोलह सत्रह नवंबर का समय, तो सोलह सत्रह नवंबर का जो समय रहेगा, ये समय आपको अपनी हेल्थ के लिए विशेष तौर से मैं ध्यान रखने के लिए बोलूँगा। अपनी हेल्थ का थोड़ा सा ध्यान रखिए। इस समय में अपने आप को ज़्यादा थकाई नहीं, ज़्यादा उद्यमी ना बनाएं। इसके बाद में उन्नीस बीस इक्कीस, तो यहाँ पर उन्नीस बीस अट्ठारह उन्नीस नवंबर का जो समय रहेगा, ये समय आपके लिए उत्तम रहने वाला है। इस समय में आपके पास धन लाभ होना, कोई लॉन्ग डिस्टेंस की ट्रैवल हो जाए, कोई धार्मिक अनुष्ठान, धार्मिक पूजा इत्यादि करके आप लाभ प्राप्त करेंगे। इस समय में किसी सरकारी अधिकारी से भी कुछ लाभ आप प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद इक्कीस बाईस इक्कीस बाईस नवंबर का जो समय रहेगा, ये समय आपको किसी भी प्रकार से अपने कार्य व्यवसाय में कोई एक्सपेंशन करना या कोई प्रोडक्ट सर्विस ऐड करने के लिए मैं नहीं बोलूँगा। इस समय को आप अवॉइड करके चलेंगे तो लाभ प्राप्त होगा। इसके इसके साथ साथ अगर आप कोई ऑफिस से रिलेटेड या अपने कार्य व्यवसाय से रिलेटेड कोई मीटिंग, विशेष मीटिंग करना चाहते हैं तो इन डेट्स को ना यूज़ करें तो लाभ दे रहेगा, क्योंकि इन डेट्स में यूज की हुई मीटिंग का कोई सार्थक अर्थ नहीं निकलता दिखाई देता है। इसके बाद में सॉरी यहाँ पर इक्कीस बाईस, इसके बाद तेईस चौबीस, तो तेईस चौबीस नवंबर का समय आपके लिए अति उत्तम रहेगा। इसमें आपको आपके कार्य व्यवसाय से अच्छे रिजल्ट मिलना, धन लाभ होना, कोई प्रॉपर्टी इत्यादि परचेज करना चाहते हैं परचेज करने का अवसर प्राप्त होगा। इसके साथ साथ मित्रों के साथ अच्छी पार्टी इत्यादि ऑर्गेनाइज करने का, उनके साथ आनंद आनंददायी समय व्यतीत करने के लिए उत्तम समय रहेगा। इसके बाद पच्चीस छब्बीस, तो यहाँ पर पच्चीस छब्बीस सत्ताईस नवंबर का जो समय रहेगा, ये समय आपको थोड़ा सा खर्चा कराने वाला रहेगा। इस समय में हो सकता है आपका कुछ धन किसी न किसी के आपके फैमिली मेम्बर की हेल्थ के लिए खर्च हो। इसके साथ साथ थोड़ा सा टेंशन भरा समय अपने भविष्य को लेकर के आप चिंतित रह सकते हैं। उन सब चीज़ों के लिए चिंता करना छोड़ करके आप जो मैंने उपाय बताए हैं उस उपाय को करेंगे तो लाभ प्राप्त होगा। इसके बाद उनतीस तीस नवंबर, उनतीस तीस नवंबर का जो समय रहेगा, ये समय आपको धन प्रदान करने वाला रहेगा। इस समय में आपको अच्छे स्वादिष्ट भोजन का लाभ प्राप्त होना, आपकी वाणी के अंदर एक मिठास होना और वाणी के माध्यम से आप अपने कार्यों को पूर्ण करा पाएंगे। इसके बाद एक दो दिसंबर, एक दो दिसंबर का समय आपके लिए अति उत्तम रहेगा। इस समय में आपको ट्रैवल करने का अवसर प्राप्त हो सकता है। इसके साथ साथ इस समय में आप अपने सिबलिंग्स के माध्यम से कोई लाभ प्राप्त करें, कोई एडवाइस मिल जाए, कोई धन लाभ प्राप्त हो। इस समय में पड़ोसियों से भी आपको कुछ अच्छी एडवाइस मिल सकती है। और इस समय में अगर आपने कोई इंटरव्यू वगैरह पिछले समय में दिया है या कोई रिटन एग्जाम दिया है तो उसका ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से, संचार माध्यम से आपको कुछ गुड न्यूज़ प्राप्त हो सकती है। इसके बाद तीन चार पाँच दिसंबर, तीन चार पाँच दिसंबर का जो समय रहेगा, ये समय आपको आपके घर के अंदर एक थोड़ा सा परेशानी देने वाला रहेगा। जैसे कि मैंने बताया कि इन डेट्स में अगर आप कोई प्रॉपर्टी परचेज़ ना करें, अगर परचेज़ करनी पड़ती है तो इन डेट्स में आप उसकी Vastu दिखवा सकते हैं या अपने बर्थ चार्ट को एनालिसिस करा सकते हैं, तो आपके लिए ये डेट उत्तम रहेगी। इसके बाद छः सात दिसंबर, तो छः सात दिसंबर का जो समय रहेगा ये स्टूडेंट के लिए अच्छा समय रहने वाला है। स्टूडेंट इस समय अपनी एजुकेशन में अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। एजुकेशन के ऊपर अगर कुछ खर्च करना चाहते हैं या जैसे कि मैंने बताया कि ऑनलाइन कोई एजुकेशन ये एब्रोड से अगर लेना चाहते हैं तो उसे प्राप्त करने का समय उत्तम है, उसे लेकर के लाभ प्राप्त कर पाएंगे। इसके बाद आठ नौ दस, तो आठ नौ दस दिसंबर का जो समय रहेगा ये समय आपको किसी न किसी प्रकार से कोई रोग, ऋण या शत्रु देने वाला रहेगा, उन सब चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो लाभ प्राप्त होगा। इसके बाद ग्यारह बारह दिसंबर का समय, ये समय आपके लिए उत्तम रहेगा। इस समय में आप अपने पार्टनर के साथ कोई लॉन्ग डिस्टेंस के ट्रैवल या ये कहें कि टूर ट्रैवल पर आप जा सकते हैं। हिल स्टेशन इत्यादि पर जाना, उनके साथ मार्केट में जाना, मॉल इत्यादि में जाना, इन सब चीज़ों के लिए उत्तम समय रहेगा। व्यापार व्यवसाय के लिए भी समय उत्तम है। पब्लिकली नेम फेम आपका बढ़ता हुआ दिखाई देगा। बस थोड़ा सा यहाँ पर मैं यही कहूँगा कि ज़्यादा लेट ना करें, डिले ना करें, आलस्य ना करें तो उत्तम रहेगा। इसके बाद तेरह चौदह पंद्रह तेरह चौदह पंद्रह दिसंबर, ये जो समय रहेगा ये समय आपको अपनी हेल्थ के लिए उत्तम रहने के लिए बोलूँगा। हेल्थ के लिए थोड़ा सा केयरफुल रहें, किसी प्रकार से आपकी हेल्थ ख़राब रह सकती है। हो सकता है इस समय में आपको आपके स्पाउस के परिवार वालों के यहाँ जाने का अवसर प्राप्त हो या अपने कुटुंब के सदस्यों से मिलने के अवसर प्राप्त हो, जिसमें आपको ट्रैवल करना पड़ सकता है और आपकी हेल्थ किसी प्रकार से ख़राब रह सकती है। ठंड इत्यादि लगने की संभावना यहाँ पर बन सकती है, तो उनसे बचकर रहने का प्रयास किया जाए तो लाभदायी रहेगा। तो ये था मकर लगन के लिए monthlypredictions. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और मेरे इस वीडियो को प्रेमपूर्वक देखने के लिए, मेरे चैनल पर प्रेमपूर्वक बने रहने के लिए आपका प्रेमपूर्वक धन्यवाद। नमस्कार।